साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the wisdom news में। टूट गया फर्जीवाड़े का नेटवर्क, एग्जाम स्कैम, दिल्ली कोर्ट का पेपर खेतों में। बात यानी आज 28 फरवरी 2021 की है। साथियों, क्या है ये पूरी कहानी, क्या है ये एग्जाम स्कैम, क्या है ये हरियाणा में दिल्ली कोर्ट के पेपरों से संबंधित नया मामला? पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना। साथियों, तो मामला आज का है 28 फरवरी 2021, दिन रविवार। दिल्ली कोर्ट का पेपर खेतों में, पोल्ट्री फार्म में हो रहा है सॉल्व। तो क्या है ये पूरी की पूरी जानकारी, तो लीजिए एक एक बात को लेते हैं तस्दीक से। तो साथियों, है मामला इस प्रकार। दिल्ली कोर्ट में भर्ती के परीक्षा के पेपर जींद के पोल्ट्री फार्म में हो रहे थे हल, हो रहे थे सॉल्व। पुलिस के आते ही खेतों से भागे जालसाज। जींद में परीक्षा में फर्जीवाड़े का मामला सामने आने के बाद दिल्ली और हरियाणा की पुलिस आरोपियों की तलाश में जुट गई है। हरियाणा के जींद से रविवार यानी आज की बड़ी खबर आई है। यहां जिले के दो गांव के बीच सड़क पर पड़ते एक पोल्ट्री फार्म में कुछ लोग दिल्ली की कोर्ट का पेपर सोल्व कर रहे थे। भनक लगने के बाद पुलिस ने रेड की तो फर्जीवाड़े के आरोपी खेतों के रास्ते भाग खड़े हुए। पुलिस ने संबंधित जगह से कंप्यूटर, वाईफाई और दूसरे उपकरण कब्जे में लेकर जालसाजों की तलाश का कार्यक्रम शुरू कर दिया। साथ ही पता किया जा रहा है कि यह पोल्ट्री फार्म किसका है और यहां किसके लिए पेपर सोल्व किया जा रहा था। तो साथियों, मामला रविवार सुबह करीब साढ़े दस बजे का है। दिल्ली की एक जिला अदालत ने चपड़ासी प्रोसेसर सहित दूसरे पदों के लिए बीते दिनों आवेदन मांगे थे। रविवार को इसके लिए ऑनलाइन परीक्षा ली गई। इसी बीच दिल्ली पुलिस को पेपर आउट हो जाने की सूचना मिली। कनेक्शन हरियाणा के जींद से जुड़ा और पता चला कि गांव काकड़ोद और नचारखेड़ा के बीच खेतों में बने पोल्ट्री फार्म पर बैठकर कुछ लोग इस पेपर को हल कर रहे हैं। उचाना थाने की पुलिस को साथ लेकर दिल्ली की टीम ने बताए गए स्थान पर छापा मारा तो पुलिस के पहुंचने से पहले ही पेपर हल कर रहे लोग खेतों के रास्ते फरार हो गए। पुलिस ने मौके से कंप्यूटर, वाईफाई के अलावा दूसरे उपकरणों को जब्त कर लिया है।
इस बारे में उचाना के एसएचओ रविंद्र कुमार का कहना है कि पुलिस अब यह पता लगाने में लगी हुई है कि पोल्ट्री फार्म किसका है और पेपर हल करने के मामले में कौन-कौन लोग शामिल हैं। जल्द ही पूरी जांच के बाद खुलासा किया जाएगा। तो साथियों, ये आज की बड़ी अपडेट है एग्जाम स्कैम को लेकर, क्योंकि साथियों ये मुद्दा एक बार नहीं अनेक बार उठ रहा है और ये उसमें भी उठा है, विद्यार्थियों ने उठाया है कि ये एग्ज़ाम ठीक से होने चाहिए, धांधली नहीं होनी चाहिए। तो साथियों, ये आज की अपडेट इसी को लेकर है। इन एग्ज़ामों को अच्छे से करवाना चाहिए, धांधली से सरकार को बचाना चाहिए। तो इसी प्रकार की अपडेट जानने के लिए चैनल पर बने रहें। अगर अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना साथियों। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलेंगे इससे संबंधित अगली अगली अपडेट के लिए। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।